हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में अपने लोग जो सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं वो अपना है नेक्स्ट चैप्टर, जो कि है excretory product and their elimination. जो भी बॉडी में Excretory Product हैं जैसे कि अमोनिया, urea, uric acid वगैरह, उसके बारे में जो डिस्कशन होगा वो इस चैप्टर में अपने लोग करेंगे। जो अपना Excretory system है जिसमें कि जो Kidney वगैरह, यूरेटर, urethra वगैरह जो क्या करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे, उसके बारे में अपने लोग जानेंगे। अब इसमें ये जो अपनी पहली वीडियो है इसमें क्या है, बेसिकली INTRODUCTION है। जो भी चीज़ें अपने लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं उसके बारे में यहाँ पे आप लोग को एक, अ, ओवरव्यू मिलेगा, एक ओवरव्यू मिलेगा कि आप लोगों को कौन-कौन से जो टॉपिक हैं वो इस चैप्टर में कवर किए जाएंगे। तो बेसिकली कि ये क्या है, अपने पास INTRODUCTION है। आइए स्टार्ट कर देते हैं excretory product and their elimination. INTRODUCTION में क्या है, animals accumulates ammonia, urea and uric acid, carbon dioxide, water, ions like the Na plus, K plus, Cl minus. देखिए, अ, जो एनिमल है उसमें क्या होता है, एक्यूमुलेट होता है। अपने लोग देखिए कोई भी चीज़ खाते हैं तो अगर कोई चीज़ बाहर से अगर ले रहे हैं तो उसमें भी क्या हो सकता है, अमोनिया, अमोनिया, urea या फिर uric acid, इनमें से जो, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह है, कुछ चीज़ें क्या है, जो चीज़ें अपने लोग बाहर से खा रहे हैं उसके थ्रू अपने बॉडी में जाती हैं। और कुछ चीज़ें क्या है, बॉडी अपने आप जो भी मेटाबॉलिज्म जो प्रोसेस हो रही है बॉडी के अंदर और चीज़ों को बनाने और तोड़ने की, उसमें क्या होता है, बॉडी के अंदर जो भी प्रोसेस हो रही है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी हो रही है, उसमें क्या होता है, बॉडी में अपने आप क्या जो, जो भी प्रोडक्ट फॉर्म होता है वहाँ पे क्या होगा कि अमोनिया, urea, uric acid, बहुत सारे ऐसे सब्सटेंसेस वहाँ पे फॉर्म हो जाते हैं जो कि बॉडी से निकालना ज़रूरी है, जिनको जो कि कैसे हैं, टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं और बॉडी से उनको रिमूव करना, अ, इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी है। तो जो ये हार्मफुल सब्सटेंसेस हैं ये दो तरीके से अपनी बॉडी में, बॉडी में आ सकते हैं। या तो अपने लोगों ने बाहर से कोई भी चीज़ खाई, कोई भी फूड खाया, उसके थ्रू एंटर कर जाए, या फिर अपनी बॉडी में जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी हो रही है उसके थ्रू वहाँ पे क्या होगा, अ, मेटाबॉलिक जो एक्टिविटी हो रही है उसके थ्रू वहाँ पे फॉर्म हो जाए। ठीक है। अब these substances have to be remove totally और पार्शली। अब जैसे कि अमोनिया, urea, अमोनिया, urea या फिर uric acid वगैरह है, इसमें क्या है, ये जो सब्सटेंसेस फॉर्म हुए हैं अपनी बॉडी में, इनका क्या है, जो, जो अपने पास सबसे ज़्यादा टॉक्सिक है, यानी कि जो हाई टॉक्सिक लेवल है जिसका, उसको क्या करना है, बॉडी से पूरी तरीके से उसको बाहर निकाल देना है, और पूरी तरीके से उसका रिमूवल होना चाहिए। लेकिन जो लीस्ट टॉक्सिक है उसका अगर थोड़ा सा भी उसको अगर बाहर पार्शली यानी कि कुछ हिस्सा अगर उसका बॉडी से बाहर निकाल दिया जाए तो बॉडी के लेवल पे वो आ जाएगा और बॉडी को नुकसान नहीं करेगा। तो क्या है, या तो टोटली बाहर निकाल दो टोटली, या फिर, अ, पार्शली क्या इनका करना है, रिमूवल करना है, इनको बॉडी से बाहर निकालना है।
ठीक है, तो दो तरीके से यहाँ पे जो अपने लोगों ने देखा कि जो, जो भी मेटाबॉलिक प्रोसेस हो रही है उसके थ्रू क्या हो रहा है, जो भी वेस्ट मटेरियल है वो फॉर्म हो रहा है और उसको या तो टोटली रिमूव करना है या फिर क्या उसको पार्शली रिमूव करना है। या तो टोटली कर दे जो कि हाई टॉक्सिक लेवल है, जो कि हाई टॉक्सिक सब्सटेंस है, उसको पूरा का पूरा बाहर निकालना पड़ेगा। लेकिन जो ऐसा है जो थोड़ा सा लेस टॉक्सिक है वो उसको अगर, उसका अगर थोड़ा भी पार्ट बाहर निकल जाए तो अपना काम चल जाएगा। तो उसका क्या टोटली या फिर पार्शली उसका क्या कर देंगे, रिमूवल कर देंगे। अगला क्या है, in this chapter you have learn the mechanism of elimination of these substances with specific, special emphasis and common nitrogenous, nitrogenous wastage. देखिए इस चैप्टर में अपने लोग क्या पढ़ेंगे, जो भी नाइट्रोजनस वेस्टेज वगैरह हैं, अमोनिया urea वगैरह जो ऑर्गेनिज्म की बॉडी में फॉर्म हो रहे हैं, वो किस तरीके से उनको बाहर निकाला जाएगा, किस तरीके से उनको मोर टॉक्सिक हैं और उसको less toxic, less toxic form करके उसको बाहर निकाला जाएगा, बॉडी से बाहर रिमूव कर दिया जाएगा। वो सारी जो चीज़ें हैं वो अपने लोग इस बॉडी में, इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि जो नाइट्रोजनस वेस्टेज है उसको बाहर कैसे निकाला जाता है बॉडी से बाहर, जब भी वेस्ट मटेरियल बॉडी में फॉर्म हो रहा है नाइट्रो नाइट्रोजन के फॉर्म में, जैसे कि अमोनिया वगैरह, उसको बाहर निकालना है। Ammonia, urea and uric acid are the major form of nitrogenous wastage. देखिए अपनी बॉडी में क्या है, जो, जो भी, जो भी जो नाइट्रोजनस वेस्टेज फॉर्म हो रहे हैं उसमें जो मेजर फॉर्म है, जो सबसे ज़्यादा अमाउंट में फॉर्म हो रहा है वो तीन चीज़ें हैं, या तो अमोनिया होगा, या तो urea होगा, या फिर uric acid होगा। ठीक है, तो अमोनिया हो चाहे urea हो चाहे uric acid हो, ये कैसे हैं अपने एक, एक टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं बॉडी के लिए, तो इनका क्या करना है, रिमूवल करना ज़रूरी है। और ये कैसे हैं अपनी बॉडी में नाइट्रोजनस वेस्टेज हैं, इनका जो फार्मूला है उसमें क्या है, वो नाइट्रोजन से ड्राइव, ड्राइव होके आता है, उसमें, उसमें क्या है, नाइट्रोजन प्रेजेंट है, इसीलिए इसको क्या बोला गया, नाइट्रोजनस वेस्टेज बोला गया। ठीक है, अब बात करते हैं अमोनिया की। Ammonia is the most toxic. देखिए जो भी तीनों चीज़ें हैं जैसे कि अमोनिया, urea या फिर uric acid, उसमें जो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक लेवल पे है, सबसे ज़्यादा जिसकी टॉक्सिसिटी है, जो कि सबसे ज़्यादा बॉडी को हार्म कर सकता है, वो कौन सा है हमारे पास, अमोनिया है। अब अमोनिया में अगर देखें तो ये क्या हो गया हमारे पास, सबसे मोस्ट टॉक्सिक हो गया। A form and require the large amount of water for its elimination. अब देखिए मान लीजिए कि अगर अपनी बॉडी में अगर अमोनिया फॉर्म हो रहा है तो अमोनिया को क्या रिमूव करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में क्या वाटर रिक्वायर्ड होगा इसके elimination के लिए। तो अमोनिया क्या है, दो बातें अपने लोगों को यहाँ पता चली। अमोनिया में क्या है, ये कैसा है, सबसे ज़्यादा हाई टॉक्सिक लेवल पे है, इसकी जो टॉक्सिसिटी है वो सबसे ज़्यादा है। और दूसरी बात क्या है, इसके इसको बाहर निकालने के लिए, यानी कि इसके elimination के लिए, elimination क्या, elimination का मतलब होता है बॉडी से बाहर निकालना। तो elimination के लिए इसके जो large amount of water required है, बहुत ही ज़्यादा अमाउंट वाटर रिक्वायर्ड होगा इसके रिमूवल के लिए। देखिए यूरिनेशन जब अपने लोग करते हैं तो उसमें क्या होता है, जो नाइट्रोजनस वेस्टेज वगैरह है बॉडी के, वो वहाँ से रिमूव होते हैं। अब urine में क्या होता है, वाटर होता है। तो वैसे ही आप लोग समझिए कि यहाँ पे क्या है, अगर अमोनिया बन रहा है तो उसके लिए क्या चाहिए अपने लोगों को, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए इसके रिमूवल के लिए। Whereas the uric acid being the least toxic, देखिए मोस्ट टॉक्सिक कौन सा है, अमोनिया, लेकिन लीस्ट टॉक्सिक जो कि बॉडी को सबसे सबसे कम नुकसान पहुंचाएगा, यानी कि टॉक्सिसिटी क्या है, बिल्कुल कम, ठीक है। ये कौन सा है हमारे पास, uric acid है। Being the least toxic can be removed with the minimum loss of water. देखिए जहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, जो uric acid है इस पे क्या चाहिए, मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए, बहुत ही कम अमाउंट में क्या चाहिए, वाटर चाहिए। तो अमोनिया के बारे में दो बातें पढ़ी, पहला क्या है, ये क्या है, मोस्ट टॉक्सिक, और इसके रिमूवल के लिए अब बॉडी से जब इसको रिमूव किया जाएगा तो वहाँ पे चाहिए होगा अपने लोगों को लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में वाटर चाहिए होगा। लेकिन वहीं पे अगर देखें अपने लोग uric acid की बात करें तो uric acid में क्या है कि ये क्या है, लीस्ट टॉक्सिक है, इसकी जो टॉक्सिसिटी है वो काफ़ी कम है और इसको रिमूव कर दिया जाएगा और minimum minimum loss of water, यानी कि वाटर क्या है, बहुत ही कम अमाउंट में रिक्वायर्ड होगा अगर इनकेस आपकी बॉडी में uric acid फॉर्म हो रहा है, ठीक है। अब देख लेते हैं अपने लोग, the process of excretion ammonia is known as ammonotelism. देखिए बॉडी से जब अमोनिया को रिमूव किया जाता है, जब उसको एक्सक्रीट किया जाता है, तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे अपने लोग, अमोनोटेलिज्म, ठीक है। अमोनोटेलिज्म, देखिए वर्ड कहाँ से आ रहा है, अमोनिया से। अमोनिया को रिमूव कर रहे हैं तो वर्ड क्या आया, अमोनोटेलिज्म, यानी कि ऐसे समझ सकते हैं कि रिमूवल फ्रॉम द बॉडी. तो जब अमोनिया रिमूव हो रहा है कहाँ से, बॉडी से, तो इस प्रोसेस को क्या बोल देंगे, अमोनोटेलिज्म। इसमें जो भी प्रोसेस इन्वॉल्व होंगे, जो भी स्टेप वगैरह, स्टेप वगैरह इन्वॉल्व होंगे, उसको क्या, उस वो जो सारी स्टेप अपने लोग कंबाइन कर लेंगे तो बोलेंगे भाई क्या हो गया, अमोनोटेलिज्म हो गया, यानी कि बॉडी से क्या है, अब अमोनिया को बाहर निकाला जा रहा है, एक अमोनोटेलिज्म प्रोसेस परफॉर्म कर रही है body. Many bony pieces, bony fishes, aquatic amphibians and aquatic insect are ammonotelic in nature. देखिए अमोनिया क्या है, सबसे ज़्यादा वाटर रिक्वायर्ड है उसमें, उसके जो रिमूवल के लिए क्या है, सबसे ज़्यादा वाटर रिक्वायर्ड है। अब सबसे ज़्यादा वाटर कहाँ होता है, या फिर जो, जो अपने पास वाटर लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो कि पानी में रहते हैं, जो वाटर में रहते हैं, सी वगैरह में रहते हैं, तो वहाँ पे क्या है, वाटर क्या है, एक्सेस में अवेलेबल है, उनके पास काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में, अमाउंट में वाटर है, तो उनकी बॉडी में फॉर्म होता है अमोनिया। अब अमोनिया को, अमोनिया को क्या चाहिए कि काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में वाटर चाहिए जो कि वहाँ पे अवेलेबल है, सी है, पॉन्ड है, तो यहाँ पे क्या आएंगे हमारे पास, बोनी फिशेस, ऐसी फिश जिनमें क्या है बोन्स वगैरह प्रेजेंट है, तो वो कौन सी हो गई हमारी बोनी फिशेस हो गई। एक्वेटिक एम्फीबियंस हो गए, एक्वेटिक में जो एम्फीबियंस वगैरह रह सकते हैं और एक्वेटिक में जो इंसेक्ट वगैरह रहते हैं वो हो गए, ठीक है। ये कैसे हैं, अमोनोटेलिक इन नेचर। अमोनोटेलिक यानी कि जिनमें, जिनकी बॉडी में जो नाइट्रोजन, नाइट्रोजनस वेस्ट है वो कौन सा फॉर्म हो रहा है, अमोनिया फॉर्म हो रहा है। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी बॉडी में जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो कौन सा बनेगा, अमोनिया, उनको क्या बोला गया यहाँ पे, अमोनोटेलिक ऑर्गेनिज्म बोला गया, अमोनोटेलिक इन नेचर यहाँ पे बोल दिया गया। अमोनोटेलिक ऑर्गेनिज्म कौन से होते हैं, जिनकी बॉडी में क्या जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो कौन सा फॉर्म हो रहा है, अमोनिया वाला। अब ammonia as the readily soluble and generally excreted by the diffusion across the body surface. अब देखिए अमोनिया क्या है, बहुत जल्दी घुल जाता है किसमें, वाटर में, ठीक है। तो अमोनिया जब वाटर में जल्दी से घुल जा रहा है और ये क्या होगा, ये बहुत ही जल्दी से वाटर में घुल जाएगा, लेकिन इसका जो डिफ्यूज़न है ये किसके थ्रू हो जाएगा, डिफ्यूज़न के थ्रू। अब देखिए जो ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी में क्या होगा, अमोनिया ज़्यादा होगा और सराउंडिंग का जो इन्वायरमेंट है जिसमें कि वाटर फिल है, अगर अपने लोग सी की बात करें, एक्वेटिक जो एनिमल्स हैं उनकी बात करें, तो उनकी बॉडी में क्या है, अमोनिया ज़्यादा है और सराउंडिंग में जो वाटर है उसमें क्या है, अमोनिया कम है। तो अमोनिया मूव कर जाएगा from high level, high, high pressure to low pressure. तो अमोनिया क्या है, ऑर्गेनिज्म की बॉडी में ज़्यादा है, वहाँ पे फॉर्म होगा और स्किन के थ्रू या फिर जो उसकी बॉडी सरफेस है उसके थ्रू, या फिर बोल दो कि जो गिल्स वगैरह हैं, जो उसकी गिल्स के सरफेस हैं उसके थ्रू क्या हो जाएगा, वो जो वाटर में क्या है रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। एज अमोनियम आयन किसके फॉर्म में रिमूव होते हैं, अमोनियम आयन के फॉर्म होंगे। तो बेसिकली अपने लोगों ने देखा कि जो फिश है उसकी बॉडी से क्या होगा, अमोनिया उसकी बॉडी से बाहर निकल जाएगा, उसकी जो स्किन है, उसकी जो सरफेस है बॉडी की, वहाँ से क्या होगा, अमोनिया बाहर निकल जाएगा, वाटर में पहुँच जाएगा, ठीक है। अब kidney do not play any significant role in its removal. अपनी बॉडी में अगर अमोनिया फॉर्म हो गया है, अपनी बॉडी में अगर अमोनिया बनेगा तो क्या होगा, उसकी जो रिमूवल है वो किडनी के थ्रू नहीं होगा। किडनी क्या कर रही है, अमोनिया का जो रिमूवल है उसमें कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं है उसमें। तो किडनी क्या कर रही है, कोई भी रोल प्ले नहीं कर रही कि अमोनिया का जो रिमूवल है उसमें कोई किड-, कोई रोल किडनी, अ, प्ले नहीं करेगी, ठीक है। अब जो टेरेस्ट्रियल अडाप्टेशन है, टेरेस्ट्रियल यानी कि जहाँ पे क्या है, अ, uric acid conversion of, uh, necessitate the production of lesser toxic nitrogenous wastage like the urea and uric acid for the conservation of water. अब देखिए वहाँ पे क्या था कि वाटर क्या था, एक्सेस में अवेलेबल था, वाटर लिविंग ऑर्गेनिजम्स वगैरह थे, वहाँ पे क्या बन रहा था, अमोनिया बन रहा था, जो कि जो सरफेस है बॉडी की सरफेस वहाँ से रिमूव हो जा रहा था। लेकिन अब जो टेरेस्ट्रियल अडाप्टेशन है यानी कि जो लैंड वगैरह पे रहते हैं, जो एयर वगैरह में रहते हैं, उनमें क्या है, कुछ अडाप्टेशंस चाहिए, कुछ मॉडिफिकेशंस चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे जो, जो टॉक्सिसिटी है वो थोड़ी कम करनी पड़ेगी, जो टॉक्सिक लेवल है वो कम करना पड़ेगा और लेसर टॉक्सिक वाला जो नाइट्रोजनस वेस्ट है वो वहाँ पे फॉर्म होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, क्योंकि वहाँ पे क्या है कि जो जो भी lesser toxic lesser toxic nitrogenous waste है, जैसे कि urea एंड uric acid वगैरह। अब जो urea और uric acid है, इसमें क्या है, कंजर्वेशन ऑफ वाटर के लिए इसको यूज यूज किया जाएगा। क्या है, urea है, uric acid है, इसको क्या चाहिए, लेस अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए रिमूवल के लिए। तो रिमूव इसको करना है urea एंड uric acid को, तो क्या कहिए, क्या चाहिए, थोड़ा सा कम अमाउंट में पानी चाहिए। जो रिमूवल है उसके लिए क्या चाहिए, कम अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए, यानी कि वाटर क्या चाहिए, कम अमाउंट में चाहिए। अब mammals mammals many terrestrial amphibians and marine fishes mainly excrete urea. देखिए जो मैमल्स हैं और जो भी टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस हैं, यानी कि जो कहाँ पे रहते हैं, लैंड लैंड पे रहते हैं, और जो मरीन फिशेस हैं, यानी कि जो जो भी मनी मरीन फिशेस हैं, इनका जो मेन excretion है, मेन जो नाइट्रोजनस वेस्ट है जो कि बॉडी से रिमूव करना है, वो कौन सा होगा हमारे पास, urea. और इनको क्या कहा जाएगा, Uriotelic एनिमल्स। देखिए यहाँ पे क्या था, जब अमोनिया बॉडी में फॉर्म हो रहा था, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर अमोनिया फॉर्म हो रहा था, तो हमने बोला था अमोनोटेलिज्म, सॉरी सॉरी अमोनोटेलिक एनिमल्स बोला था यहाँ पे, ठीक। लेकिन जब urea वगैरह वगैरह फॉर्म हो रहा है, जब urea फॉर्म होगा तो नाम क्या आएगा हमारा, Uriotelic एनिमल्स, यानी कि ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी में जो नाइट्रोजन नाइट्रोजन वेस्ट है वो कौन सा फॉर्म हो रहा है, urea, तो इनका नाम क्या आ गया हमारे पास, Uriotelic एनिमल्स आ गया, ठीक है। अब अगला क्या है, ammonia produced by the metabolism is converted into urea in the liver. अब देखिए ऐसा नहीं कि अपनी बॉडी में अमोनिया नहीं फॉर्म होता, अब अमोनिया फॉर्म भी होगा, जो मैमल्स हैं उनकी बॉडी में क्या होगा, अमोनिया फॉर्म होगा, लेकिन उसका क्या होगा, वो liver में जाके कन्वर्ट कर दिया जाएगा किसमें, urea में। तो अमोनिया क्या था, अपना हाई टॉक्सिक लेवल था, अमोनिया में क्या था, जो टॉक्सिसिटी थी, जो उसका नेचर था वो हाई टॉक्सिक था, लेकिन उसको पहुंचाया गया कहाँ पे, liver में। तो अमोनिया को पहुंचाएंगे हम लोग कहाँ पे, ये क्या है हमारे पास, liver. अमोनिया जब जाएगा liver में और liver इसको इसको कन्वर्ट कर देगा किसमें, urea में, ठीक है। तो अमोनिया कहाँ गया, liver में, और कन्वर्ट हो गया कहाँ पे, urea में। अमोनिया क्या है, अमोनिया की जो टॉक्सिक लेवल है वो ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू urea. तो liver ने क्या किया, जो भी हाई टॉक्सिक सब्सटेंस है, अब बॉडी से इतनी जल्दी तो रिमूव नहीं हो जाएगा, तो इतनी जल्दी रिमूव भी नहीं नहीं किया जा, किया जा सकता, तो क्यों ना उसको जो जो उसकी टॉक्सी टॉक्सिसिटी है, जो उसका पॉइजनस का लेवल है, उसको कम कर दिया जाए। तो liver ने क्या किया, अमोनिया को बुलाया और उसको तोड़ दिया किसमें, urea में। तो अमोनिया क्या है, हाई टॉक्सिक है, लेकिन उसको कन्वर्ट कर दिया किसमें, लीस्ट टॉक्सिक, जो कि अपनी बॉडी के लिए थोड़ा सा कम कम हार्मफुल है एज़ कंपेयर टू अमोनिया, ठीक है। अब ये urea है, इसको Kidney के थ्रू बाहर निकाल दिया जाएगा। Kidney के थ्रू जो मैच्योरेशन होगा, मैच्योरेशन होगा उसके थ्रू क्या हो जाएगा, ये बाहर निकाल दिया जाएगा, ठीक है। अब अमोनिया किस में कन्वर्ट हो गया हमारा, liver में गया और इसको कन्वर्ट कर दिया गया किसमें, urea में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है।
Of these animals and release into the blood. अब इसको urea में कन्वर्ट कर दिया कर दिया और liver ने, liver ने इसको कहाँ पे छोड़ दिया, अब ब्लड में, ब्लड में छोड़ दिया। अब ये ब्लड कहाँ पे पहुँचेगा, Kidney के पास, और Kidney, Kidney क्या करेगी, जो भी urea है उसको रिमूव कर देगी, उसको फिल्टर कर देगी, और जो मिक्चुरेशन है, जो भी urine फॉर्म हो रहा है उसके थ्रू इसको बाहर निकाल दिया जाएगा अपनी बॉडी से, ठीक है। Some amount of urea may be retain in the kidney matrix. देखिए अपनी बॉडी में अपने लोगों को पता है कि जो ऑस्मोलैरिटी है, जो ऑस्मोस, जो ऑस्मोलैरिटी है या फिर जो प्रेशर है वो मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी बॉडी में जो भी फंक्शन परफॉर्म हो रहा है, चाहे वो Kidney में, Kidney में क्या हो रहा है, ब्लड का filtration हो रहा हो, चाहे वो जो जब अपने लोग वहाँ पे सॉरी जो एल्वियोलाई में जहाँ पे जो एयर का जो एक्सचेंज हो रहा है, जो भी गैसेस हैं उनका एक्सचेंज हो रहा है, वहाँ पे क्या है जो प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब सेम उसी तरीके से यहाँ पे क्या है, Kidney में भी जो, जो प्रेशर है, जो ऑस्मोलैरिटी है वो मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि Kidney एक इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म कर रही है किसका, ब्लड filtration का, ठीक है। तो Kidney में क्या है, उसकी जो ऑस्मोलैरिटी है वो बनी रहे, उसकी वजह से Kidney क्या करती है, कुछ जो अमाउंट में urea है वो अपने पास ही रख लेती है, क्योंकि उससे क्या होगा, जो प्रेशर है वो मेंटेन रहेगा, जो ऑस्मो, जो ऑस्मोलैरिटी है वो मेंटेन रह, रहनी चाहिए urine फॉर्मेशन के लिए, ब्लड को फिल्टर, फिल्टर करने के लिए। तो प्रेशर मेंटेन रहे इसके लिए Kidney क्या करती है, कुछ अमाउंट में जो urea है वो अपने पास स्टोर रखती है, ठीक है। Some amount of urea may be retain in the kidney, kidney matrix of some of these animal and maintain a desire, desired osmolarity. कुछ जो ऑस्मोलैरिटी है उसको मेंटेन किया जाएगा, ठीक है। अब जो रेप्टाइल्स वगैरह हैं, रेप्टाइल्स जैसे कि bird, land snail and insect. अब जो भी रेप्टाइल्स वगैरह हैं, बर्ड्स हैं, लैंड स्नेल्स हैं और जो इंसेक्ट वगैरह हैं, इनका जो excretion है वो कैसा होगा, as the uric acid in a form of pellet और पेस्ट। देखिए अपने, अपने लोगों ने देखा, देखा होगा कि जब जो जो बर्ड है जो कि उड़ रही है, ठीक है, तो जो भी बर्ड्स, जो भी बर्ड वगैरह होती हैं उनमें क्या होता है, उनका जो नाइट्रोजनस वेस्ट है, उनका जो Excretory product है वो कैसा होता है, एक सॉलिड फॉर्म में होता है, एक, एक पेस्ट टाइप में होता है। तो वहाँ पे क्या है कि उनको क्या चाहिए, बहुत ही मिनिमम लॉस ऑफ लॉस चाहिए किसका, वाटर का। तो वाट-, वाटर का क्या चाहिए, बहुत ही कम अमाउंट में लॉस होना चाहिए वहाँ पे। तो वहाँ पे जो नाइट्रोजनस वेस्ट फॉर्म हो रहा है उसे अपने लोग क्या बोलेंगे, uric acid बोलेंगे। अब यहाँ पे जब uric acid फॉर्म हो रहा है, यानी कि uric acid के लिए कैसा है, ये सबसे, सबसे कम टॉक्सिक लेवल है। uric acid की जो टॉक्सिसिटी है वो तीनों में से सबसे कम हो, चाहे वो urea हो, चाहे वो अमोनिया हो, urea हो, और फिर उसके बाद क्या आता है हमारा uric acid. तो सबसे पहले तो अमोनिया जो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक लेवल, उसके, उसके बाद कम कौन सा अपना urea, फिर उसके बाद कौन सा uric acid. तो uric acid क्या है, बहुत कम टॉक्सिक लेवल है, तो इसके रिमूवल के लिए बहुत ही मिनिमम अमाउंट, यानी कि बिल्कुल ना के बराबर जो वाटर है वो रिक्वायर्ड होगा। तो अब जब वाटर नहीं वाटर नहीं है एक्सक्रीटा में, तो जाहिर सी बात है कि जो उसका नेचर होगा वो कैसा होगा, एक पेस्ट की तरीके से होगा, एक जो क्रीमिश, एक जो जैसे क्रीम होती है ना, जो पेस्ट लगाते हैं उसके तरीके का जो जो excretion है वो वैसा होगा, ठीक है। अब जब uric acid, जब बॉडी ऐसी ऑर्गेनिज्म जिनकी बॉडी में uric acid बन रहा है as a nitro nitrogenous waste, ऐसे एनिमल्स को क्या बोलेंगे, यूरी Uriotelic एनिमल्स बोलेंगे। तो ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी में uric acid फॉर्म हो रहा है, जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट है वो किस फॉर्म में फॉर्म हो रहा है, uric acid की फॉर्म में, तो ऐसे एनिमल्स को एनिमल्स को क्या बोलेंगे, Uriotelic. देखिए यहाँ पे वर्ड क्या है, Uriotelic, ठीक है। अब पीछे अपने लोगों ने अपने लोगों ने पढ़ा था, यहाँ पे क्या था, Uriotelic. यूरिको और यूरिको यहाँ पे सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। क्या है यहाँ पे, Uriotelic है जो कि urea बना रहा है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है कि Uriotelic यानी कि uric acid है यहाँ पे, ठीक है। तो यही था अपने लोगों ने, या इस यहाँ पे जो INTRODUCTION है इस चैप्टर का वो फिनिश होता है। जो भी का अभी काफ़ी सारी चीज़ें अपने लोगों लोगों को पढ़नी है कि बॉडी में कैसे जो Kidney है वो रिमूव क्या चीज़ क्या चीज़ जो भी अमोनिया जो भी यहाँ पे uric acid वगैरह फॉर्म होगा अपनी बॉडी में वो किस तरीके से Kidney के थ्रू रिमूव किया जाएगा, उसका जो रिमूवल का जो प्रोसेस है वो किस तरीके से होगा, और और भी जो काफ़ी सारी सारी चीज़ें हैं Kidney की, जो जो भी एक्सक्रीटरी जो सिस्टम है अपनी बॉडी में उसका जो डिसऑर्डर्स वगैरह हैं उसके बारे में अपने लोग पढ़ेंगे। तो वो सारी वीडियो अपने लोग आगे आगे कवर करेंगे, लेकिन फ़िलहाल अपने लोगों ने जो INTRODUCTION है वो वो ख़त्म कर लिया है। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट था वो वो क्या था, urea, uric acid और फिर अमोनिया। इन चीज़ इन तीनों के बारे में समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो।
इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। हम आपसे आशा करते हैं कि इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं शिवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। अगर आप हमारे ओल्ड यूज़र्स में से हैं तो आप हमसे जुड़े रहें। हमारी कोशिश रहती है कि biology के कॉन्सेप्ट्स आप तक आपकी ही भाषा में, एक सरल भाषा में आप तक पहुंचाना। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल के वी लर्निंग्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाएं। अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला हो इस वीडियो में, आपने कुछ नया सीखा हो, तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और लास्ट में अगर आप इस वीडियो के बारे में कुछ बताना चाहते हैं, कोई सजेशन देना चाहते हैं, तो आप अपनी बात कमेंट बॉक्स के माध्यम से हम तक पहुंचा सकते हैं। और साथ ही साथ यह भी बताएं कि अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाह रहे हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।